सब्सक्राइब करें मेरे चैनल mamma's boy kitchen को और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको न्यू वीडियोस का अपडेट मिलता रहे। Welcome to mamma's boy kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं Manchurian Rice. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पके हुए चावल दो सौ ग्राम, कटे हुए प्याज एक कप, प्याज कली एक कप, लाल और हरे रंग के शिमला मिर्च दोनों लंबे कटे हुए एक एक कप, बंद गोभी लंबे कटे हुए सौ ग्राम, शिमला मिर्च बारीक कटे हुए एक कप, बंद गोभी बारीक कटे हुए एक सौ पचास ग्राम, गाजर बारीक कटे हुए एक कप, दो हरी मिर्ची, मैदा तीन चम्मच, कॉर्नफ्लावर तीन चम्मच, नमक, गोल मिर्च आधा चम्मच, अदरक लहसुन चॉप किए हुए दोनों एक एक चम्मच, गरम मसाला एक चौथाई चम्मच, tomato sauce, chilli sauce, soya sauce, vinegar water और तेल। सबसे पहले एक बाउल में बारीक कटे गाजर, बंदा गोभी और शिमला मिर्च डालें। आप काटने के बजाय इन्हें घस लो तो ज़्यादा बेटर होगा। स्वाद अनुसार नमक, गोल मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच, विनेगर वाटर एक चम्मच, चिली सॉस एक चम्मच, मैदा दो चम्मच, कॉर्नफ्लावर दो चम्मच। इन सभी को अच्छी तरह मिला लें। और अगर ये मिक्सचर अगर ज़्यादा गीला हो जाए तो बराबर मात्रा में कॉर्नफ्लावर और मैदा को मिलाते रहें। मिक्सचर को चेक करने के लिए उसमें से ज़रा सा निकाल कर गरम तेल में डालें। अगर वह फैलता नहीं है इसका मतलब हमारा मिक्सचर तैयार है। अब इस मिक्सचर के छोटे छोटे बॉल्स बनाकर डीप फ्राई कर लें। मिक्सचर के बॉल्स को अच्छे से बनाएं ताकि वह तेल में डालने के बाद खुले नहीं, और आंच को मीडियम फ्लेम पे रख दें। जब ये ब्राउन कलर के दिखने लगे इसका मतलब हमारे मंचूरियन बॉल्स तैयार हैं। अब उसी कढ़ाई में तीन चम्मच तेल डालें और अदरक और लहसुन को डालें। इसके बाद प्याज और हरी मिर्च डालें और तेज आंच पर तीस सेकंड तक पकाएं।
अब इसके बाद बंद गोभी डालें। आप इसमें और भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, जैसे कि मटर या कोई और वेजिटेबल्स आपके पसंद की। अब हरी और लाल शिमला मिर्च डालें। आप चाहे तो सिर्फ हरी भी डाल सकते हैं, लेकिन लाल डालने से अच्छा कलर आता है। फिर स्प्रिंग अनियंस यानी कि प्याज कलियां डालें। नमक डालें। अब इसे एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ढक्कन लगाकर पकने दें। अब देखिए वेजिटेबल्स कितनी अच्छी तरह पक गए हैं। अब एक चम्मच विनेगर वाटर डालें, इससे वेजिटेबल्स और भी क्रिस्पी हो जाएंगी। दो चम्मच चिली सॉस और दो चम्मच टोमेटो सॉस डालें। और अब पाँच से छह बूंद सोया सॉस। अब इसमें दो कप पानी डालें और तेज आंच पर उबलने के लिए छोड़ दें। जब उबलना स्टार्ट हो जाए तो इसमें एक चौथाई चम्मच गोल मिर्च पाउडर डालें। अब इसमें मंचूरियन बॉल्स को डाल लें। अब इसे एक मिनट तक हल्के आंच पे पकने दें। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालें। अब इसमें से थोड़ा सा निकाल कर अलग रख लें। अब बचे हुए मंचूरियन में पके हुए चावल डालें। फिर इसे अच्छी तरह मिला लें। अब इसे एक मिनट तक धीमे आंच पे ढक्कन लगाकर पकने के लिए छोड़ दें। और अब हमारी डिश सर्व करने के लिए तैयार है। इसे सर्व कर लें। अब इसे स्प्रिंग अनियंस और धनिया पत्ता के साथ गार्निश कर लें। अब हमारा डिश तैयार है। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही और डिलीशियस रेसिपी वीडियोस का अपडेट मिलता रहे।